Hello, good evening all of you. कैसे हो आप सब लोग? I hope all of you are well, मस्त होंगे सब, भले चंगे होंगे और आप सब लोगों की जो पढ़ाई है वो भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो आज हम लोग एक ऐसे टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे जो मोस्टली बच्चे कहते हैं, इवन political science के बच्चों का तो एक कॉमन क्वेश्चन ये होता ही। तो देखिए कि मैम राजेश मिश्रा की बुक से क्या हमारा jrf हो जाएगा, नेट हो जाएगा, क्या वो बुक सही है? इस रिगार्डिंग मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है, लेकिन आप लोगों के बार बार फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस आने की वजह से मुझे दोबारा इस पर वीडियो बनानी पड़ी है। तो उससे पहले भाई मैं बता देती हूँ, जो फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हैं कि मेरा नाम प्रीति शर्मा है। मैं आप लोगों को paper 1 और पेपर 2 दोनों ही पढ़ाती हूँ इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर, और साथ ही साथ आपको ये बता भी देती हूँ कि paper 1 की क्लास की टाइमिंग 11 बजे है और पेपर 2 की क्लास की टाइमिंग political science की 6 बजे है। paper 1 और पेपर 2 का एक फुल फ्लैश कोर्स आप लोगों के लिए चल रहा है, फाउंडेशन political science का। तो एक मिनट ये मान लीजिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है आप लोगों को। यदि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, बेसिक क्लियर नहीं है, एक बेस्ट स्टडी मटेरियल आपको चाहिए तो आप ज्वाइन कर सकते हो इस कोर्स को। इसके अलावा अभी आपको यदि सोच रहे हो कि हमें ज्वाइन कर लेते हैं पर मैम थोड़े कोर्स की प्राइस ज़्यादा है, तो आप लोगों के लिए देखो ऑफर भी चल रहा है 23 से 25 का, 23, 24 और 25 3 दिन के लिए ऑफर है 10% डिस्काउंट का। तो आप इस 10% डिस्काउंट का फायदा उठा के political science का भी कोर्स ले सकते हो, paper 1 का भी कोर्स ले सकते हो, paper 1 और पेपर 2 दोनों का भी कोर्स आप लोग ले सकते हो, ठीक है। तो टुडे हम डिस्कशन करते हैं, ये बुक बहुत फे, फेमस बुक है, ये मान लो political science एस्पायरेंट के लिए तो ये फेमस ही बुक है। आज हम इस बुक के ऊपर बहुत डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। एक्चुअल में डिटेल में डिस्कशन हम पहले कर चुके हैं, हम बस एक पॉइंट पर डिस्कशन करने वाले हैं कि एक्चुअल में इस बुक में क्या है कि ये इतना मतलब चर्चा का विषय बनी हुई है। तो देखो राजेश मिश्रा सर की ये बुक है, है ना, और मैं बहुत ये मान लीजिए इन सर को मतलब बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, है ना, क्योंकि हमारे सीनियर हैं, बहुत सारी इनमें नॉलेज है और उन्होंने ये जो इनिशिएटिव उठाया है ये अच्छा ही इनिशिएटिव उठाया है कि भाई पूरा political science का कोर्स है वो एक बुक में उन्होंने कवर करने की कोशिश की है। इस बुक के सारे एस्पेक्ट्स मैं आपके साथ क्लियर करूंगी। देखो ये political science की एक बुक जो है ये आप लोगों के लिए नेट और jrf का जो आपका सिलेबस है आप सेट भी मान सकते हो, क्योंकि तीनों का सिलेबस सेम होता है, उसको ध्यान में रखते हुए डिजाइन की गई है। बिल्कुल यूनिट वाइज आप लोगों को पूरा की पूरा कंटेंट प्रोवाइड करवाया गया है। यहाँ पर यूनिट वाइज और टॉपिक वाइज पूरा कंटेंट इस एक बुक में आपको आ, मतलब प्रोवाइड किया गया है। आपको अलग अलग यूनिट्स के लिए आपको अलग अलग बुक नहीं खरीदनी पड़ेगी, उस हिसाब से तो ये बुक बहुत अच्छी है। लेकिन बच्चा आप एक चीज देखिए कि जहाँ ठीक है चलो अच्छा है, अब बात आते हैं हम लोग की मैम क्या सिर्फ इसी बुक को पढ़ने से हो जाएगा? तो यहाँ पर मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहती हूँ। हमारे पास टू टाइप्स ऑफ स्टूडेंट्स होते हैं। एक वो बच्चा होता है जिसका बेसिक क्लियर होता है, ठीक है, और एक वो बच्चा होता है जो प्रो होता है, ठीक है, सुनो, और एक वो बच्चा होता है जिसका बेस होता है जीरो। ये थ्री टाइप्स ऑफ बच्चे मैंने बना दिए हैं। पहले तो सोच रही थी दो ही बनाऊं, पर अब मैंने तीन प्रकार के बच्चे बना दिए हैं।
देखो, ये बेस जीरो वाले बच्चे वो हैं या तो जिन्होंने बीएससी की है या फिर जिन्होंने बीटेक वगैरह वाले बच्चे हैं और बाद में उन्होंने एमए political science से चूज कर ली है, या फिर ये बेस जीरो वाले बच्चे वो हैं जो वन बी सीरीज वाले बच्चे हैं जिन्हें कुछ पता नहीं है बट अब उन्होंने सोचा है कि हमें बहुत कुछ आगे बढ़ना है, ठीक है। ये बेसिक वाले बच्चे वो हैं जिनका थोड़ा बहुत बेस क्लियर है कि जिनके पास इनिशियल स्टेज से आप political science रही है और थोड़ी बहुत लिटिल बिट नॉलेज है। प्रो बच्चे वो हैं जिन्होंने ना पूरा सिलेबस कवर कर लिया है बट वो थोड़ी बहुत चीज़ों से रह जाते हैं, जिन्हें काफ़ी सफिशिएंट नॉलेज है बट वो बार बार नेट वगैरह में रह जाते हैं। ये तीन बच्चे हमारे सामने हैं। अब हम तीन बच्चों के हिसाब से ही आप लोगों को मैं बातें करती हूँ। देखो, राजेश मिश्रा की जो बुक है आप लोगों की, एक बेस्ट तो ये मान लीजिए एक बेस्ट तो ऑप्शन है आप लोगों के लिए जिनको एक ही बुक चाहिए जिसमें पूरा कंटेंट आपको हो। लेकिन एक चीज सुनिए, इसमें जो पूरा कंटेंट है वो फैक्चुअल फॉर्म में दिया हुआ है, जैसे कि, अ, ये जो शॉर्ट नोट्स टाइप के नहीं होते हमारा, उस तरह से इसमें दिया हुआ है, बिल्कुल सीधी लैंग्वेज में, अ, जैसे नोट्स होते हैं उस फॉर्म में आपको ये पूरा कंटेंट इसमें प्रोवाइड करवाया गया है। अब चीज आती है कि ये वाले जो बच्चे हैं और ये वाले वो बच्चे हैं बीस जीरो वाले, यदि वो ये किताब लाए तो उन्हें ये किताब कुछ नहीं लगेगी, कुछ भी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें जो चीजें हैं वो बिल्कुल factual point to point form में दी गई है शॉर्ट नोट्स के रूप में। यदि जिनको बेस ही नहीं पता, अब वो इस बुक को लाके क्या करेंगे, उनके लिए बुक एज अ रद्दी ही रहेगी, उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आएगा क्योंकि वो रटेंगे, पर कहाँ तक रटेंगे, रटने से भी पेपर सॉल्व होगा नहीं, समझना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो इन बच्चों के लिए इस बुक का कोई भी इंपॉर्टेंस ही नहीं है जब तक इनका बेस क्लियर नहीं हो जाता। ये बेसिक वाले बच्चे जो हैं और ये प्रो वाले जो बच्चे, यदि हम पहले बात करें प्रो बच्चों का, तो जैसे कि मान के चलो ये होता है कि मैम हमने पढ़ लिया है, हमें ऐसा रिवीजन टाइप कोई बुक चाहिए, तो आप इस बुक के साथ जा सकते हो। ये बुक एक रिवीजन के प्रोस्पेक्टस से बहुत अच्छी हो सकती है क्योंकि शॉर्ट नोट्स टाइप का इसमें कंटेंट आपको प्रोवाइड किया गया है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको दिए हुए हैं। लिटिल बिट नॉलेज वाले बच्चों के लिए भी मैं इस बुक को ज़्यादा सफिशिएंट नहीं मानती, ये प्रो वाले बच्चों के लिए ही सही रहेगी। लेकिन एक और चीज़ है आपकी, वो क्या है कि ये बुक I think जहां तक मुझे पता है शायद हो सकता है ऊपर नीचे इसकी प्राइस में 500-600 के समथिंग आपकी ये बुक आती होगी, ठीक है। जो मैं जिसमें भी आपको क्या होता है, आप सुनिए कि आप लोगों का ये जो nta का पैटर्न है, आपको पता है डे बाय डे चेंज हो रहा है, है ना। इसके क्वेश्चंस, क्योंकि आपके सामने जो, अ, पेपर आता है उसकी क्वेश्चन की लैंग्वेज, क्वेश्चन पूछने का तरीका, नए नए क्वेश्चन, आजकल nta ने अपना pattern day by day increase कर रहा है। और इसके लिए हमें ज़रूरी होता है एक तो बेस क्लियर करना और साथ ही साथ हमारी प्रैक्टिस होना ज़रूरी है जो कि पीवाईक्यूज हो, क्योंकि यदि आप प्रैक्टिस वगैरह नहीं करोगे तो आप लोगों के लिए कोई मतलब नहीं होगा, आप एग्जाम क्रैक नहीं कर पाओगे।
तो जिस तरह से nta का लेवल बढ़ रहा है उस हिसाब से ये बुक सफिशिएंट मुझे नहीं लगती है। आप यदि मेरे पास अभी तो ये बुक अवेलेबल है नहीं है, मतलब मेरे ससुराल में रखी हुई है, अभी मैं मायके में हूँ, अदरवाइज मैं आपको वो बुक दिखा भी देती। बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो बहुत पढ़ने चाहिए, पर उस बुक में बहुत शॉर्ट टॉपिक, मतलब शॉर्ट फॉर्म में आपके ना ये मान लीजिए वो टॉपिक दिए हुए हैं। कोई बुक या कोई कंटेंट तभी अच्छा माना जाता है जब वो हमारे पीवाईक्यूज को सॉल्व करता हो। यदि आपके पीवाईक्यूज ही सॉल्व नहीं हो रहे उस बुक या कंटेंट से, तो उसको पढ़ने से कोई मतलब ही नहीं है आप लोगों के लिए। तो बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं, या मान लीजिए मान लीजिए कि सभी ऐसे टॉपिक है जो बहुत शॉर्ट एंड स्वीट दिए हुए हैं, जो प्रेजेंट सिनेरियो के हिसाब से हमारे लिए नहीं है, हमें थोड़ा और ज्यादा पढ़ने की जरूरत है। और जहां तक ये जो बुक है आपको 500-600 की पड़ती है, इससे बेटर तो मैं आपसे ये मानती हूँ कि आप कोई प्रैक्टिस सेशन जाके मार्केट से ले लो, यदि आपको इतना ही मन है कि कोई बुक आपको खरीदनी है। प्रैक्टिस सेशन में आप लोग पीवाईक्यूज का प्रैक्टिस सेशन लेकर आइए, जो स्पेशली नेट, सेट और jrf का प्रैक्टिस सेशन आप लोगों का होता है, political science का। आप जब इसे लेकर आओगे तो ऐसे आपकी बहुत सारी बुक्स हैं जिनमें क्या होता है, जैसे कि आपकी यूथ पब्लिकेशन की ही मैं आपको जो बुक बोल दूं, मुझे ये सबसे अच्छी लगती है ये बुक इस मामले में। इसमें क्या है, ईच एंड एवरी क्वेश्चन के बाद एक्सप्लेनेशन दी हुई है। तो यदि आप इस बुक को परचेज करने के बजाय आप यदि ये बुक परचेज करते हो प्रैक्टिस की, तो एक तो उससे क्या होगा, आपको लैंग्वेज पता चल जाएगा कि किस तरह की पेपर में लैंग्वेज पूछी जाती है। आपको ये भी पता चल जाएगा कि पीवाईक्यूज कौन से पूछे जाते हैं। आपको ये भी पता चल जाएगा कि कौन से टॉपिक जो है वो nta के फेवरेट है, जिनमें से फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको पता है पीवाईक्यू सॉल्व करके यदि कोई बच्चा जाता है ना, तो 10 से 15 क्वेश्चन आपको डायरेक्टली पीवाईक्यूज के मिलेंगे, क्योंकि बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो nta फ्रिक्वेंटली पूछता है, रिपीटेड क्वेश्चन है वो आप लोगों के। तो यदि आप ये पीवाईक्यू ही प्रैक्टिस कर लोगे ना, तो भी वो ज्यादा सही है बजाय इस बुक के परचेज करने का। इवन जिन बच्चों के, अ, बेसिक भी क्लियर नहीं है ना, वो बच्चा भी पीवाईक्यू प्रैक्टिस, क्योंकि यदि वो पीवाईक्यूज करेगा तो उसे प्रैक्टिस पता तो चलेगा, उसका दिमाग ये तो काम करेगा कि हाँ ये इस यूनिट का है, ये क्वेश्चन आते हैं, तो वो उस हिसाब से उसी डायरेक्शन में उसी तरीके से अपनी पढ़ाई करेगा। ठीक है, मैं इस बुक की किसी भी तरह से कोई बुराई नहीं कर रही हूँ, मेरी कोई दुश्मनी नहीं है, बट मैं आपको वो चीज़ बता रही हूँ जो एक्चुअल में सही है। हम सभी एक स्टूडेंट हैं, हमारे पैसे हम फालतू में क्यों लगाएं, बट आपको ऐसा लगता है कि एक बार हमें ये बुक पढ़नी है, देखो हर किसी को एक बार ये बुक पढ़नी चाहिए, मैं तो ये कहती हूँ, है ना। आपका नेट हो गया है, jrf हो गया, उसके बाद भी आप ये बुक ले आओ, परचेज कर लो और पढ़ लो, आपको खुद को ही महसूस हो जाएगा कि इसमें कितना कंटेंट है। एंड एक तरीका और मैं आपको बताती हूँ, आप किसी भी बुक सेलर से बुक परचेज करने जाते हो तो आप ये बुक लो उस बुक सेलर से और उसे कहो भाई मुझे एक बार राजेश मिश्रा की बुक दिखा दो। आप बुक देखो, कोई भी टॉपिक जो आपका बहुत स्ट्रॉन्ग है, आप वो टॉपिक खोल के देखो इस बुक में, आप खुद को महसूस हो जाएगा कि उसमें किस लैंग्वेज में किस कितना कंटेंट दिया हुआ है, आपको खुद को उस चीज़ का पता चल जाएगा, ठीक है। क्योंकि ऑब्वियसली बुक सेलर आपको टाइम देता है कि आप आराम से बुक देखो, है ना। जहाँ तक जयपुर वगैरह में हम बुक परचेज करने जाते हैं, हम आराम से बुक वगैरह खोल के देख लेते हैं, ठीक है, ये वाला सीन होता है। तो आप एक काम कीजिए, देखो एक, लेकिन मैं ये भी कहती हूँ, बहुत बच्चे कहते हैं कि मैम क्या हमारा JRF हो जाएगा। देखो बच्चा, JRF क्रैक करने का मतलब है कि आपका आपके सब्जेक्ट में बेस क्लियर है, तो स्टार्टिंग से आप अपना बेस क्लियर करो सबसे पहले, तो ये ज़्यादा मैंडेटरी इंपॉर्टेंट है। एंड then उसके बाद आप एक अच्छे कंटेंट पढ़िए, एक अच्छा मटेरियल पढ़िए। और मैं तो ये कहती हूँ कि दस बुक पढ़ने से बेटर है एक बुक को दस बार पढ़ो। बहुत बहुत बच्चे ऐसे हैं जिनको ऐसा लगता है कि ये बुक बेस्ट है, तो आप एक काम करो, आप फिर वही बुक पढ़ो, इसी बुक को पढ़ो पर दस बार पढ़ो, जिससे आपको इसका समझ में आ जाए, फिर आप प्रैक्टिस भी लगाओ, ठीक है। तो देखो JRF करने के लिए आपको ज़रूरी है पहली चीज़ कि आपको प्रैक्टिस करनी है पीवाईक्यूज की मैक्सिमम। इसके अलावा आप लोगों को क्या करना है, बेस्ट कंटेंट आपको चूज करना है जो आपके लिए एग्जाम के प्रोस्पेक्टस से इंपॉर्टेंट हो। कुछ भी नहीं, कहीं से भी नहीं, कैसा भी नहीं, है ना। बहुत वाइजली हमें कंटेंट चूज करना होगा। I hope आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रही हूँ आप लोगों से, ठीक है। तो आप लोगों का ये जो डिलेमा है वो I think मैंने क्लियर कर दिया होगा, ठीक है। इसके अलावा जो है देखो, आप लोग मेरे इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, मैं डेली आपको यहाँ पे पढ़ाती हूँ। और आप लोगों को <clears throat> यदि political science देखो बेस क्लियर करना है, फैक्चुअल पढ़ना है, एग्जाम क्लियर करनी है, तो आप लोग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो political science का। तेईस, चौबीस और पच्चीस से तीन दिन आपको दस परसेंट ऑफ मिल सकता है political science का। फुल फाउंडेशन कोर्स आपको चल रहा है जिसमें नोट्स भी आपको मिलेंगे, हैंडबुक भी आपके घर पे पहुंचाई जाएगी, ठीक है। तो आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। Best of luck.